हेलो गाइस, कैसे हो यार आप सब। आज मैं आपको बताने वाला हूं कैसे आप अपने सिस्टम एप्लीकेशंस को यहां पर अपडेट करोगे अपने MIUI 12, MIUI 11, MIUI 10, जिस पर भी आपका फोन यहां पर रन कर रहा है, इवन स्टॉक एंड्रॉइड पर भी अगर आपका जो डिवाइस है वो रन करता है, तो आप यहां पर अपने डिवाइस के अंदर सिस्टम एप्लीकेशन, किसी भी THIRD PARTY APPLICATION जिसमें भी आपको यहाँ पर इंस्टॉलेशन में प्रॉब्लम आती है, आप उसको यहाँ पर फिक्स कर सकते हो। तो गाइज इस वीडियो का क्रेडिट जाता है राजदीप रावत को। उन्होंने हमें यहाँ पर सजेस्ट किया कि यार इस एप्लीकेशन पर जरूर से आप अमन भाई एक वीडियो बना दो। बिग शाउट आउट फॉर यार राजदीप रावत। तो गाइज इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले लेट्स इंट्रोड्यूस माई सेल्फ। मेरा नाम है अमन धीमान, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल योर फैमिलियर सपोर्ट। तो गाइज ऐसी इंटरेस्टिंग और टेक वीडियोस हमेशा हमारे चैनल पर आती रहेंगी। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे आपको रेड कलर का सब्सक्राइब बटन देखने को मिलेगा, सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर दो, साथ में लगे बेल आइकन को ऑल पर प्रेस करो ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें सबसे पहला नोटिफिकेशन आपके पास चला जाए। तो गाइस वीडियो में आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं अपने टॉपिक पर। यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे आप अपने डिवाइस को अपडेट कर सकते हो, यानी कि जो सिस्टम एप्लीकेशंस हैं उनको आप लेटेस्ट वर्जन में यहाँ पर लेके आ सकते हो। कैसे आपको अपडेट करनी है चलिए देखते हैं। गाइज यहाँ पर आप जब भी किसी भी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करने के लिए जाते हो सिस्टम एप्लीकेशन को, तो गाइज यहाँ पर आपको MIUI के अंदर ये एक एरर देखने को मिलेगा, can't install system applications from UNOFFICIAL channels. तो गाइज इसको आपने यहाँ पर कैसे फिक्स करना है, कैसे आप किसी भी THIRD PARTY APPLICATION को अपने डिवाइस के अंदर इंस्टॉल कर सकते हो सक्सेसफुली, यहाँ पर आपको कोई भी प्रॉब्लम देखने में नहीं मिलेगी। जब भी आपको यहाँ पर किसी भी एप्लीकेशन को आप इंस्टॉल करने जाते हो, चाहे वो सिस्टम एप्लीकेशन हो चाहे वो आपकी THIRD PARTY APPLICATION हो, अगर आपका यहाँ पर इंस्टॉलेशन में कोई भी एरर देखने को मिलता है तो आप यहाँ पर फिक्स कर सकते हो। तो गाइज यहाँ पर आपने प्ले स्टोर पर चले जाना है। सबसे पहले यहाँ पर आपको एक एप्लीकेशन देखने को मिलता है, सर्च में आप जाएंगे, आपको यहाँ पर सर्च करना है S A I Sai split app installer. आपने इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है अपने डिवाइस के अंदर। गाइस जैसे ही आप इस एप्लीकेशन को यहाँ पर इंस्टॉल करेंगे उसके बाद आपको इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। उसके बाद आपको यहाँ पर चले जाना है इसके सेटिंग के अंदर। यहाँ पर आपको कुछ इस तरह के सेटिंग्स देखने को मिलेगी, कोई भी चेंजेस करने की आपको ज़रूरत नहीं है। आपको यहाँ पर रूट एक्सेस बनाना होगा। आपके डिवाइस के अंदर आप जो एप्लीकेशन इंस्टॉल करोगे वो आप यहाँ पर तीन तरीके से कर सकते हो, रूटलेस, रूटेड और शिजुकू। शिजुकू आपको मिलेगा गूगल प्ले स्टोर पर, लेकिन ये ज़्यादातर एप्लीकेशन पर वर्क नहीं करता है। तो गाइज यहाँ पर आपको अपने डिवाइस को रूट करना होगा।
गाइस सिंपल रूट प्रोसेस आपको अगर जानना है कैसे किसी भी डिवाइस को यहाँ पर रूट कर सकते हैं बिना किसी प्रॉब्लम के, तो आपको यहाँ पर मैजिस्क मैनेजर को इंस्टॉल करना होता है। इसको कैसे आपने इंस्टॉल करना है, कैसे आपको अपने डिवाइस पर रूट एक्सेस को चाहिए, तो गाइज पूरा ट्यूटोरियल वीडियो आपको मिल जाएगा आई कार्ड सेक्शन में, जरूर से आप उस वीडियो को जाकर वॉच कर लीजिएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो मेरा करंट डिवाइस है वो यहाँ पर रूटेड है, तो आपको यहाँ पर रूट एक्सेस मिला हुआ है। और गाइज यहाँ पर जो साई है एप्लीकेशन उस पर मेरा रूट एक्सेस काम कर रहा है, तो यहाँ पर मैंने रूटेड को सिलेक्ट किया है। उसके बाद मैं इंस्टॉलर पर आऊँगा, यहाँ पर install apps from internal storage, जो भी मैंने लेटेस्ट एप्लीकेशन यहाँ पर डाउनलोड की हुई है उसको मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो गाइज यहाँ पर सबसे पहले मैं सिक्योरिटी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करूँगा, तो इस पर मैंने टैप करना है और यहाँ पर इंस्टॉल वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पर ऐप नॉट इंस्टॉल लिखा आ गया क्योंकि यहाँ पर a newer version of this package is already install, यानी कि इससे लेटेस्ट वर्जन जो है मेरे डिवाइस के अंदर इंस्टॉल है अभी। यहाँ पर गाइज अगेन मैं यहाँ पर इंस्टॉल पर क्लिक करूँगा, गेट ऐप्स, यहाँ पर हम इस वाले एप्लीकेशन को यहाँ पर इंस्टॉल करेंगे, सिलेक्ट कर दूंगा। उसके बाद यहाँ पर इंस्टॉलिंग होना शुरू हो चुका है। तो गाइज यहाँ पर हम अपने डिवाइस के अंदर गेट ऐप्स को इंस्टॉल कर चुके हैं। उसके बाद आप इसको ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद आप यहाँ पर एग्री पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर आप कैंसिल कर दीजिए, अपडेट्स ऑटोमेटिक नहीं होंगे। तो गाइज इस तरह से आप अपने डिवाइस के अंदर गेट ऐप्स को भी इंस्टॉल कर सकते हो। जो एम आई यू आई के अंदर आपको सिस्टम एप्लीकेशन देखने को मिलती हैं उनको यहाँ से आप अपडेट कर सकते हो। सेटिंग में आप चले जाएंगे तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरह के यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। यहाँ से आप अपने सिस्टम को जो है अपडेट कर सकते हो, यहाँ से आप सक्सेसफुली अपडेट कर पाओगे, आपको कोई इश्यूज देखने को नहीं मिलेंगे। तो इस तरह से आप अपने डिवाइस का जो है, अ, सिस्टम एप्लीकेशन यहाँ पर अपडेट कर सकते हो। गेट ऐप्स में आपको कुछ एप्लीकेशन मिल जाएंगी। आप कुछ एप्लीकेशन यहाँ पर गूगल पर जो है सर्च कर सकते हो, सिक्योरिटी एप्लीकेशन लेटेस्ट वर्जन या क्लीनर एप्लीकेशन लेटेस्ट वर्जन, उसको आप यहाँ पर साई इंस्टॉलर की मदद से आप यहाँ पर इंस्टॉल कर पाओगे सक्सेसफुली, आपको कोई भी इशू देखने को नहीं मिलेगा। दोस्तों अगर आपको हमारे वीडियोस काफ़ी पसंद आते हैं तो यार वीडियो को लाइक कर दिया करो, कमेंट करना बिल्कुल मत भूला कीजिए। और गाइस अगर आपको यहाँ पर हमारे वीडियोस पसंद नहीं आते हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट करो आपको हमारे वीडियोस में क्या अच्छा नहीं लगता है, हम इंप्रूव करेंगे अपने कंटेंट को आप सभी के लिए। तो गाइस कमेंट करना बिल्कुल मत भूला कीजिए, क्योंकि कमेंट अगर आप करते हो तो यहाँ पर एक घंटे के अंदर हम आपको लाइक्स एंड हर्ट्स ज़रूर से देते हैं।
तो गाइज आज के जो हमारे कमेंट्स सुपरस्टार हैं वो हैं टेक्नोदौड़, रूप नारायण ठाकुर और अनीफुर रहमान। कॉन्ग्रेचुलेशंस गाइज आप तीनों को। तो कॉन्ग्रेचुलेशंस गाइज आप सभी को, आप हैं यहाँ पर हमारे YFS के सुपर कमेंटेटर्स। कॉन्ग्रेचुलेशंस आप तीनों को। तो दोस्तों अगर आपको भी बनना है YFS सुपर कमेंटेटर तो ज़रूर से आप वीडियो के नीचे जाकर कमेंट करना मत भूलिएगा। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया यार, वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो ज़रूर से इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा अपने सभी सोशल मीडिया हैंडल्स पर, facebook, twitter, instagram, WhatsApp, जहां पर भी आपके अकाउंट्स है यार, सभी जगह हमारे इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। तो गाइज मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम। You guys have a great day.